जे मैंसी की दोस्तों, मेरा नाम पास्टर अनिल कोचर है और मैं बॉंबी शेहर में रहकर परमेश्र की सेवा करता हूँ और धन्यवाद देता हूँ पिता परमेश्र का कि उसने मुझे चुना इस लाइक समझा कि मैं आप तक रोज एक मनना पहुंचाओं यह उसका अनुख्र है और मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपका उसा, आपकी चाहत, आपका प्यार मुझे मिलता है जब मुझे यह पता लगता है कि आपको यह मनना आशीश दे रहा है जब आपके जीवन में ये वचन परमेशर के आशीश दे रहे, मैं धन्यवाद देता हूँ मैं प्रात्रा करता हूँ कि आप लोग इसी तरह मेरे लिए प्रात्रा करते रहे ताकि मैं यही रोज एक मन्ना और परमेशर की सिवाग करता रहा हूँ तो दोस्तों, आज के सुरी ये मन्ना का भाग हमने लिया है, इफीसियो की पत्री, उसका दूसरा अध्याए और उसका दस्वा वचन, वचन क्या कहता है, वचन कहता है, क्योंकि हम उसके हाथ की कारीगरी है, जो मसी एशू में उन भले कारियों के लिए स्राजे गए है, जिन अध्याद भुद्ध है परमेश्वर, तो हमें बताता है कि हमें क्या करना है, हमें क्यों चुना है परमेश्वर तुने, तुने क्यों हमारी बुद्धी खोली है, और क्यों तुने हमारे मन में ऐसा ग्यान उडेला है, कि जिस ग्यान की शक्ती हमें हर पल महसूस होती है, द कि हम भले कारे करें भला कार क्या है? भले कारे के कुछ नियम है जो परमेशर ने हमें बता है बहुत से नियम है लेकिन कुछ नियमों के बारे में आपको बताऊंगा कि परमेशर कहता है भला कार प्यार करो एक दूसरे से प्यार करो जो तुमें साथ आते हैं उनके लिए प्रात्रा करो अगर कोई तुमारे एक गाल पे थपड़ मारे दूसरा गाल आगे कर दो दुश्मनों के दिलों में अपनी चखा बनाओ दुश्मनों के दिल में रहकर उनको बताओ कि ईशू मसी कौन है भलाकार क्या है देखे ईशू मसी ने हमें बताया इस धर्ती पर हमें करना क्या है क्योंकि ईशू मसी ने हमें परमेश्वर से मिलवाया हम जानते थे कि वो खुदा है हम जानते थे वो रचैता है हम जानते थे वो परमेश्वर है हम जानते थे वो यहवा है अलो ही है लेकिन यहन्ना 17.11 में ईश्वमसी ने हमें बताया कि हमारा परमेश्वर हमारे लिए कौन है और उसने कहा कि हे पवित्र पिता अपने उस नाम से जो तुने मुझे दिया है इनकी रखशा कर जैसे हम एक है वे भी एक हूँ वो कौन सा नाम है पिता परमेश्वर हमारा पिता है ये सिर्फ बाइबल ही बता दी है परमेश्वर हमारा पिता है और वो हमसे प्यार करता है ये भलाई का काम परमेश्वर ने इश्वमसी के द्वारा हमारे तक पहुँच आया तकि हम डरे नहीं तकि इस धर्ती पर रहते हम जाने कि हमें इस पूरे संसार से इस पूरे संसार से अपने पिता को मिलवाना है अपने पडूसी से अपने पिता को मिलवाना है अपने भाई अपने बच्चे को अपने पिता से मिलवाना है धन्यवाद देते पिता परमेश्वर तुन्हें वो कारे हमें सौंपा है जिस का में अद्बु शिक्षा है जिस कार में अनुभूती है तेरे प्यार की तेरे त्याकी जो कार हमें बताता है कि इस धर्टी पर रहना सुख तब मिल सकता है जब हम उस पिता को जाने अगर हम उस पिता को नहीं जाने तो हम उस सुख को अनुभूत नहीं कर सकते अगर हम उस पि जो पिता के मुख से निकला उसको पूरा किया खाले रही है। पिता ने क्या कहा कि मेरे बारे में मेरी गवाई तुम दुनिया को दो इशुमसी ने दी। और वही कारे हमें करना है। आप सुचिए वो चोर जो इशुमसी के साथ क्रूस पर लटका था। क्या इशुमसी ने नहीं। उस चोर ने इशुमसी की भलाई देखी थी। उस चोर ने देखा था कि इशुमसी के अंदर क्या भलाई है। वो भलाई ये थी। वो सैनिक। वो महायाजक। क्रूरता के साथ इशुमसी के साथ वहवार कर रहे थे। वो सैनिक। उसके मुँपे थूक रहे थे। उसका उपहास कर रहे थे लेकिन ईशू मसी ने क्रूस पर पिता परमेश्वर से बात्रा की कि परमेश्वर इन्हें माफ कर इन्हें माफ कर कि यह नहीं जानते ही क्या कर रहे है उस भलाई को देखकर चोर का दिल बखला उस भलाई को देखकर क्योंकि धर्टी पर कुछ नहीं है वो भला कारे उस जोर को सुरक तक ले गया तो हमारा भला कारे हमारा भला कारे हमारे दोस्तों को हमारे पडोसियों को हमारे अजीजों को सुरक तक पहुंचाने के लिए है इसलिए उस भले कारे को करने के लिए हमें हमेशा इस्तर्क रहना है उस भले कारकों करने के लिए हमें हमेशा आगे रहना है वो भलाई का काम हमें कभी नहीं भूलता है क्योंकि अगर हम संत हैं तो इसलिए हैं ताकि हम भला काम करें अगर हम चुने हुए हैं तो इसलिए हैं कि हम भला काम करें और भला काम क्या है कि पिता को संसार से मिलवाना पिता को लोगों से मिलवाना बताना कि इस धरती पर अगर हमारा कोई है तो पिता है वही विश्वास योग है वही सच्चा है वही अनुगरेकारी है वही है हमें जो पापो शापों से बचाता है वही है जो हमें वाट केंता तृ किसे तरीके से दाओध के पीछे पढ़ा था उसको मारना चाहता था अपिने सेना को लेकर वो दाओध को ढू ELO int. रहुँ रहा है था और दोन रहा हा था की वो զाओध को खतं करते लेकि faço लेकिन दाओध उस भले कारे को जानता था जो परमेशियर की ओर से का दाउद जानता था कि मुझे कौन सा भाला काम करना है हालेलुया और एक दिन की वात है एक दिन का वाक्या है जब शाउल उसे ढूनते ढूनते एक गुफा की तरफ गया और वहां पर वहां पर दाउद को मौका मिला क्योंकि शाउल उसके बहुती करीब था खालेलुया तब दाओद उठा और उसने शाओल के बागी की छोर में से चुपके से कुछ काट लिया खालेलुया लेकिन जैसे उस कुफा से बाहर निकला शाओल दाओद उसके पीछे था क्योंकि दाओद के साथ भलाई थी दाओद के संग वो काम था जो परमेश्वर ने उसे दिया था दाओद के मन को परमेश्वर ने बतला हुआ था दाओद के मन को परमेश्वर ने अपने प्यार से जकड़ा हुआ था प्यार के प्यार में डुबो दिया था इसलिए दाउत ने बाहर आकर शाउल से कहा शाउल तो मुझे क्यों मारना चाहता है देख आज परमेशर ने मुझे तेरे सामने कर दिया था परमेशर ने तुझे मेरे हाथ में कर दिया था लेकिन मैंने तुझे नहीं मारा ये देख बागी की छोर जो मैंने तेरी कमर से काटी है देख अगर मैं चाहता तो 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 जे मार सकता था लेकिन मैं परमेश्र के उस भलाई को चांता हूँ तो क्योगी परमेश्र ने मुझे भलाई करने के लिये ही धर्ती पर भेजा है इसलिए मैं जाता हूँ कि परमेशर का अभी शिक्त जो कि परमेशर का दास है उसकी भलाई करना मेरा काम है इसलिए देख मैंने आज तुझे नहीं मारा इसलिए तू मेरे पीछा करना छोड़ मुसे दुश्मनी करना छोड़ और जब वो वचन दाउद ने कहे शाहूल रो पड़ा शाहूल रो पड़ा दोस्तों आपकी भलाई दुश्मनों को रोला सकती है हमारी भलाई दुश्मनों की कठोड़ता को पीश सकती है हमें दूसरों की कठोड़ता को इस्थिरता में कठोड़ता को प्यार में बदलना है और उसके लिए हमारे पास क्या हत्यार है? भलाई क्योंकि भलाई के लिए स्टजे गए है हमें भलाई के लिए बुद्धी मिली है हमें भलाई के लिए ग्यान मिला है हमें भलाई के लिए सच्चाई मिली है इसलिए ईशुमसी ने अपने चेलों के पैड़ दोए और उन्हें बताया कि जो दीन बनेगा वो ही उचा उठाये जाएगा तो दोस्तों आज का दिन है आज का दिन पवित्र है और हम भलाई के लिए ही समर्पित हैं हम भले कामों के लिए ही बनाए गए हैं ये बात ये सोच हम अपने मन में रखें और भलाई करते जाएं जिसे परमेशर की महिमा हो जिसे लोग जाने की परमेशर कौन है जिसे जाने क की format अंका पिता है आये हम धन्यवात की hoc करते है थन्यवाद मिता moments पर मिता आजका दिन पविद्र एंदेरा नाम में आ